हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। इस चैनल में मैं IGNOU एम से रिलेटेड सभी आपके क्वेश्चंस का जवाब देती हूँ और जो भी प्रॉब्लम्स मैंने फेस की थी या जो भी डिलेमा मैंने फेस किए थे उन सबको मैं आपके लिए सॉल्व करने की कोशिश करती हूँ। तो आज का हमारा क्वेश्चन है कि क्या हमें IGNOU ki books के लिए ऑप्ट करना चाहिए या नहीं। तो मैं आपको बता दूँ, अगर आप इस चीज़ से अवेयर हैं, अगर आप इससे अवेयर हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप अवेयर नहीं हैं तो मैं आपको यहाँ आज बताती हूँ कि 2019 से IGNOU ने ये नया स्टेप इंट्रोड्यूस किया है कि अगर आप उनकी फ़िज़िकल hardcopy books के लिए ऑप्ट करते हैं तो आपकी फ़ीस जो है वो बारह हज़ार, जैसे कि आप जानते हैं बारह हज़ार है, वो वैसी रहेगी। लेकिन अगर आप online books के थ्रू पढ़ना चाहते हैं, जो कि online आपको फ्री ऑफ चार्ज IGNOU की वेबसाइट से कहीं से भी ईजिली मिल जाएगी, उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, और आप वो फ़िज़िकल बुक्स के लिए ऑप्ट नहीं करते हैं तो आपको फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, which is eighteen hundred rupees, जो कि ऑलमोस्ट दो हज़ार रुपये हम मान सकते हैं कि आपको दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। तो अगर आप दो हज़ार रुपये की बात करें तो मैं कहूँगी कि दो हज़ार रुपये is nothing in compare to the huge amount of books जो कि आपको वो प्रोवाइड कर रहे हैं। Books are very good, और मुझे भी अगर कोई ऑप्शन देगा कि बुक से पढ़ना है या लैपटॉप से पढ़ना है तो मैं बोलूँगी of course I need books. मैं ईजिली नोट्स बना सकती हूँ, मैं चीज़ें मार्क कर सकती हूँ, obviously I go for books. लेकिन IGNOU ki books के साथ प्रॉब्लम ये है कि जब आप एनरोल करेंगे, जब आप ऑर्डर करेंगे, बुक्स आएंगी उसके छः महीने के बाद। तो अगर जैसे कि मैं दिसंबर बैच की थी तो मेरी बुक्स आई अगले साल जून के आसपास, which was very late. मैं कुछ प्रिपेयर, वो बुक से तो मैं ज़्यादा कुछ प्रिपेयर कर नहीं पाई। ऑल्सो अगर आप दिसंबर बैच के हैं तो आपको असाइनमेंट देने पड़ेंगे सितंबर तक। तो अगर आपकी बुक्स जून में आई हैं और आप सोचेंगे कि अब मैं पढ़ाई करना चालू करूँ और फिर सितंबर में मैं असाइनमेंट दे दूँ और दिसंबर में exam, it's not going to happen. The syllabus is very vast, very huge, तो आप बुक्स का वेट नहीं कर सकते। तो ये तो मैं भी एग्री करूँगी कि hardcopy पे पढ़ना ज़्यादा ईजी है, नोट्स बनाना ज़्यादा ईजी है, लेकिन अब आप जानते हैं कि ये हमारी दुनिया पूरी हाईटेक होती जा रही है। तो अगर आपको नोट्स बनाने हैं online, अगर आप online पढ़ाई करो और आप सोच रहे हैं कि मैं online कैसे नोट्स बनाऊँ, तो आपके पास गूगल डॉक्स है, आप वहाँ पे जो भी कुछ सेव करेंगे वो सेम चीज़ अपने मोबाइल पे भी रिट्रीव कर सकते हैं। तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको हर जगह वो नोट्स या वो वर्ड पैड का वो फाइल लेके आपको हर जगह घूमना पड़ेगा। ईजीली आप वहाँ पे नोट्स बना सकते हैं, या फिर आप चाहे तो अपने लैपटॉप से या मोबाइल से पढ़ते हुए अपने कॉपी पेन पे भी नोट्स बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप ये सारे नोट्स जो है वो पीडीएफ फॉर्म में सेव करके अपने फ्रेंड्स के साथ ईजीली शेयर भी कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि online नोट्स बनाने के कितने फ़ायदे हैं। आपका सिर्फ आपका अकेले का बेनिफिट नहीं होगा, आपके दोस्तों का भी बेनिफिट होगा। तो ये कितनी अच्छी बात हुई। तो मेरा सजेशन है कि अगर आप खुद जाके IGNOU में जो भी आपका सेंटर है, let's say आपका सेंटर जो है वो दिल्ली है, तो अगर आप खुद वहाँ जाके वहाँ से अपनी बुक्स कलेक्ट कर सकते हैं on time, it is very good and it is very useful. लेकिन अगर आप कहीं दूर रहते हैं, सिक्किम वगैरह कहीं दूर जहाँ से आपका स्टडी सेंटर बहुत दूर है और आप खुद जाके बुक्स कलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो मैं आपको कहूँगी कि आप इससे अच्छा है कि आप वो फिफ्टीन परसेंट का जो वेव ऑफ है उसको आप यूज़ करें और जो आपके पास अठारह सौ रुपये हैं उससे आप दूसरे किसी पब्लिकेशन की बुक्स ख़रीद लीजिए जो आपकी, आपको वहीं के वहीं मिल जाएंगी, या फिर मे बी लाइक अमेज़ोन से अगर आप ऑर्डर करते हैं तो आपको एटलीस्ट एक हफ्ते के अंदर तो मिल ही जाएगी। कम से कम आपको छः सात महीने वेट नहीं करना पड़ेगा। तो this is my suggestion for you. इसके अलावा अगर आपके पास लाइब्रेरी है कोई आसपास तो प्लीज़ आप वो लाइब्रेरी से अपना कार्ड बनवा लीजिए और उसका बहुत मैक्सिमम यूज़ कीजिए और लाइब्रेरी से जितनी बुक्स हैं उनको इशू करते रहिए, पढ़िए और नया बुक इशू करवाइए। बहुत ही आपको वो लाइब्रेरी कार्ड यूज़फुल होगा। इसके अलावा अगर आपके पास दूसरे ई बुक रीडर्स हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ लैपटॉप या मोबाइल से पढ़ाई करने में आंखों पे स्ट्रेस आता है, इसलिए हम ज़्यादा देर पढ़ नहीं पाते हैं। तो अगर आपके पास कोई और ई बुक रीडर है जैसे कि किंडल हुआ, कोबो कोबो हुआ, दूसरे काफ़ी सारे, या आप दूसरा अगर चेक करेंगे online तो आपको दूसरे भी ई बुक रीडर्स मिलेंगे, तो आप उनका यूज़ करना चालू कीजिए, उससे आपको रीडिंग करने में हेल्प मिलेगी। इसके अलावा अगर आप चाहें ऑडियो बुक्स के जो ऐप हैं वो फ़ोन में इंस्टॉल कीजिए, क्योंकि आंखों पे स्ट्रेस हो रहा है, आई अंडरस्टैंड, लेकिन कान में सिर्फ जहां आप खाना बनाते हुए या ट्रैवल करते हुए गाने सुनते थे उसकी जगह अगर आप बुक्स अपनी सुनना चालू करेंगे तो आपको ऑब्वियसली आपका, आप कहीं ना कहीं टाइम को मैक्सिमाइज़ कर रहे हैं, आप ज़्यादा यूटिलाइज़ कर रहे हैं, तो आपको जो है आपका टाइम वहाँ बचेगा। इसके अलावा IGNOU ki books की जो आपको पढ़ाई करनी है उसकी लिंक तो आपको online फ्री में मिल ही जाएगी, तो आप थोड़ा बहुत टाइम टाइम टू टाइम आप डेडिकेट कीजिए कि इससे मुझे इतने इतने देर इतनी पढ़ाई करनी है, तो उतना स्ट्रेस आपकी आंखों पे नहीं होगा। और जो बुक्स हैं वो जो पैसे हैं वो आप फिज़िकली दूसरी बुक्स लेने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो in the end I would like to summarise कि अगर आप इजीली जाके बुक्स अपने स्टडी सेंटर से कलेक्ट कर सकते हैं तो I think you should go for it. आप दो हज़ार रुपये बहुत बिल्कुल वर्थ हैं, ईजीली आप उसका यूज़ कर सकते हैं, you should go for it. लेकिन अगर आप बहुत कहीं दूर रहते हैं जहाँ आपके लिए बुक्स लेके जाना, कलेक्ट करना और लेके आना इट्स वेरी डिफ़िकल्ट, तो बुक्स का वेट कर सिर्फ अच्छा है कि आप अपना वो पैसा बचाइए, उसको दूसरी बुक्स पे इन्वेस्ट कीजिए और IGNOU का जो सिलेबस है, Study material है, वो आप online ही पढ़ाई करके ख़त्म कर दीजिए। इसके अलावा और मैं एक चीज़ आपको याद दिला दूँ कि कोविड चल रहा है जिसकी वजह से सारी प्रोसेस ऑलरेडी बहुत स्लो हो गई है। तो अब अगर आप रिसेंट में अब आप एडमिशन लेने वाले हैं तो ध्यान रखिए कि जो बुक्स हमारे लिए छः महीने में आई थी आपके लिए शायद वो आठ या नौ महीने में आए, which will be kind of pointless. तो उस चीज़ को भी बिल्कुल आप ध्यान में रखिए और फिर आप डिसाइड कीजिए कि आपको जो बुक्स लेनी है should you opt for the hardcopy या फिर आपको सिर्फ online ही उनसे पढ़ाई कर लेनी चाहिए। I hope you found this video useful. If you did please don't forget to subscribe to my channel. और अगर आपको कोई भी और डिलेमा है, कुछ भी और कन्फ्यूजन है तो प्लीज़ मुझे बताइए, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगी। हो सकता है कि आपकी तरह बाकी स्टूडेंट्स को भी वही कन्फ्यूजन हो तो वो उनकी भी हेल्प ज़रूर करेगा।